गुड मॉर्निंग दोस्तों, have a nice day. Discuss कर रहे थे इंग्लिश की शिक्षण विधियों को लेकर और टॉपिक चल रहा था इवेल्युएशन। इससे पहले इस टॉपिक के मैंने आपको तीन वीडियो अवेलेबल करा दिए हैं जो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Reet के लिए। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे difference between measurement and evaluation, यानी मापन और मूल्यांकन में क्या अंतर है। बेसिकली इन दोनों में जो अंतर है, डिफरेंस है, वो हम लोगों को पता होना चाहिए। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस है वो हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे पहला पॉइंट है it has limited scope. Measurement क्या है? लिमिटेड स्कोप है। लेकिन इवेल्युएशन क्या है? It has wide scope, यानी ये जो मूल्यांकन है वो एक विस्तृत है, इसमें हम कम कंप्लीट इवेल्युएट कर सकते हैं, बच्चे के बारे में कंप्लीट बता सकते हैं। तो ये वाइड एक्सपेक्ट पे है, जबकि मेजरमेंट नहीं है। मेजरमेंट क्या है? लिमिटेड स्कोप है। तो ये एक डिफरेंस है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका मेजरमेंट क्या है? It has no conclusion, यानी इसमें निष्कर्ष नहीं निकलता। किसमें? मेजरमेंट में। लेकिन मूल्यांकन में हम it has a conclusion, ये एक रिजल्ट देता है, इसमें हम मूल्य रिजल्ट पे हम पहुंच सकते हैं, निष्कर्ष निकलता है। तो ये भी एक डिफरेंस है। नेक्स्ट है आपका it is not necessary part of education, शिक्षा के लिए ये एक ज़रूरी हिस्सा नहीं है क्या? मेजरमेंट। लेकिन मूल्यांकन क्या है? It is necessary part of education. जैसे जैसे बच्चे की लर्निंग होगी, इवेल्युएट होना ज़रूरी है, तो मूल्यांकन को हम कह सकते हैं कि ये एक एजुकेशन का एक आवश्यक हिस्सा है। तो ये भी एक डिफरेंस है। अगला डिफरेंस है it is only formal process, ये एक औपचारिक प्रक्रिया है, लेकिन मूल्यांकन क्या है? It is formal and informal, ये औपचारिक भी है अनौपचारिक भी है, दोनों प्रक्रियाएं मूल्यांकन में होती हैं। नेक्स्ट है आपका it is quantitative, ये एक संख्यात्मक है, लेकिन मूल्यांकन क्या है? It is quantitative and qualitative, ये संख्यात्मक के साथ गुणात्मक भी है। बच्चे के बच्चे के बारे में हम बता सकते हैं कि बच्चा कैसा है, लेकिन मेजरमेंट के द्वारा ये नहीं हम बता सकते। तो ये भी एक इन दोनों में डिफरेंस है जो हमको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका it few aspect of personality are being tested, यानी जो व्यक्तित्व है उसका कुछ हिस्सा इसमें परीक्षण होता है, लेकिन मूल्यांकन में ऐसा नहीं है। The complete personality of tested, यानी बच्चे की पर्सनैलिटी जो होती है, व्यक्तित्व जो होता है, उसके बारे में कंप्लीट परीक्षण किया जा सकता है किसमें? इवेल्युएशन में। तो ये भी इन दोनों में एक डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट डिफरेंस है आपका comparative study is not possible, यानी तुलनात्मक अध्ययन इसमें नहीं किया जाता किसमें? आपका मेजरमेंट में। लेकिन मूल्यांकन में क्या होता है? कंपैरेटिव स्टडी इज पॉसिबल, इसमें तुलनात्मक अध्ययन हम कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका इट इज़ कंटेंट सेंटर्ड. इसका जो आधार होता है वो कंटेंट होता है, लेकिन मूल्यांकन क्या है, इट इज़ ऑब्जेक्टिव सेंटर्ड, इसमें उद्देश्य निर्धारित होते हैं। तो ये भी एक इन दोनों का डिफरेंस है जो हमको पता होना चाहिए। नेक्स्ट और अंतिम बिंदु है no significant of prediction is made in this, यानी जो मापन है उसमें हम पूर्व अनुमान नहीं लगा सकते, बच्चे के बारे में राय, पहले राय नहीं बना सकते। लेकिन मूल्यांकन एक ऐसी चीज़ है जिसमें सिग्निफिकेंट ऑफ प्रेडिकेशन, प्रेडिकेशन का मतलब होता है पूर्व अनुमान, इज मेड इन दिस, यानी इसमें हम मूल्यांकन में हम बच्चे के बारे में पूर्व राय बना सकते हैं, पहले देख के बच्चे के बारे में बता सकते हैं कि इस बच्चे का इस क्षेत्र में भविष्य है, तो इस प्रकार से हम पूर्व राय बना सकते हैं। ठीक है, तो ये मापन और मूल्यांकन में दस जो मेन फैक्ट थे, मेन डिफरेंस थे, वो हमने डिस्कस कर किए हैं। उम्मीद करता हूँ ये डिफरेंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई दिक्कत है आपके इस टॉपिक में से, कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो वीडियो के अंत में आप कमेंट करें और ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इवेल्युएशन की जो टेक्निक्स हैं, टूल्स हैं, उस पर हम डिस्कस करेंगे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और प्रश्न भी वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।